मायानगरी के सच को बखूबी बयां करती है Rajpal Yadav की फिल्म। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राहुल, स्वागत है आपका हमारे चैनल Bollywood Dome पर। मायानगरी मुंबई सपनों की वह नगरी है जिसमें अपनी किस्मत आजमाने हजारों लोग हर रोज आते हैं। यहाँ कुछ के सपने पूरे होते हैं, लेकिन कुछ लोगों के सपने सारी उम्र गुजार देने के बाद भी पूरे नहीं हो पाते हैं। ऐसे लोग सपने पूरा करने का सपना देखते देखते दुनिया से ही गुजर जाते हैं। मुंबई स्थित फिल्म इंडस्ट्री में जाकर किस्मत आजमाने वालों की संख्या ज़्यादा है। दिल्ली, भोपाल, लखनऊ और जयपुर जैसे शहरों से थिएटर करने के बाद में फिल्मों में काम करने की ख्वाहिश लिए मुंबई जाने वाले हजारों कलाकार में चंद लोग ही सफलता की सीढ़ियों पर चढ़ पाते हैं। ऐसे ही लोगों में शिव कुमार का नाम भी शामिल है, जिसकी जिंदगी पर आधारित फिल्म Ardh OTT platform zee5 पर स्ट्रीम हो रही है। इसमें शिवा का किरदार कॉमेडियन एक्टर Rajpal Yadav ने निभाया है। राजपाल के साथ में Rubina Dilaik, हितेन तेजवानी, कुलभूषण खरबंदा और स्वास्तिक तिवारी भी अहम रोल में है। पल म्यूजिक एंड फिल्म के बैनर तले बनी फिल्म ardh का निर्देशन पलाश मुछाल ने किया है। पलाश म्यूजिक कंपोजर है। उन्होंने इस फिल्म के जरिए अपना डायरेक्टोरियल डेब्यू भी किया है। इस फिल्म के जरिए उन्होंने उन तमाम लोगों को श्रद्धांजलि देने की कोशिश की है जो मुंबई में शाहरुख खान और नवाजुद्दीन सिद्दीकी बनने का सपना देखने कर आते हैं, लेकिन पूरी जिंदगी फुटपाथ पर ही बीत जाती है। जहां भी ऑडिशन देने जाते हैं वहां नॉन हिट नॉन फिट की सुनाई ही देता है। कई बार नेपोटिज्म के शिकार होते हैं तो कई बार यहाँ कहकर बाहर कर दिया जाता है कि आपकी हाइट कम है या फिर आपकी बॉडी सही नहीं। इतने रिजेक्शन के बाद तो कई कलाकार अपनी ज़िंदगी भी खत्म कर लेते हैं। वहीं कहीं ज़िंदगी जीने के लिए दूसरे तरह का धंधा करने लगते हैं। ऐसे लोगों के दर्द और माया नगरी की स्याह हकीकत को इस फिल्म में बखूबी पेश किया गया है। फिल्म ardh की कहानी शिव कुमार उर्फ शिवा यानी कि Rajpal Yadav के इर्द गिर्द घूमती है। शिवा थिएटर का कलाकार होता है जो अपनी पत्नी और बच्चे के साथ में मुंबई में अपनी किस्मत आजमा रहा है। हर रोज किसी ना किसी प्रोडक्शन हाउस में जाकर ऑडिशन देता रहता है। इधर वो जिस थिएटर में काम करता रहे वहाँ आर्थिक संकट की वजह से बंद हो जाता है। आमदनी छोटी ही सही पर जरिया था, वो भी बंद हो जाने की वजह से शिवा बहुत ही दुखी होता है। वह नाटक से अपने किरदार के गेटअप में ही बाहर आ जाता है। वहाँ बस स्टैंड पर उसे महिला के वेश में देख लोगों को लगता है कि वो किन्नर है। एक आदमी उसे पचास रुपये देकर आशीर्वाद देने के लिए कहता है। यही से शिवा को आइडिया आता है कि वह किन्नर बनकर पैसे कमा सकता है। किन्नर के वेश में शिवा अगले दिन रेड लाइट पर खड़े होकर लोगों से पैसे मांगने लगता है। इधर ऑडिशन देना भी जारी रखता है। शिवा की पत्नी मधु यानी कि Rubina Dilaik और दोस्त सत्या यानी कि हितेन तेजवानी उसके सच के बारे में जानते हैं। मधु भी लोगों के घरों में काम करके परिवार की आर्थिक स्थिति सुधारने में मदद करती है। सत्या एक्टर बनने का सपना देखना छोड़कर जॉब करने लगता है, लेकिन शिवा अपने सपने को मरने नहीं देता है। वो लगातार कोशिश करता रहता है। एक बार वहाँ कास्टिंग डायरेक्टर का उसे फोन आता है। वो उसका ऑडिशन देखकर बहुत खुश होता है। शिवा को एक फिल्म की लीड रोल करने का ऑफर देता है। शिवा को तो खुशी के मारे ठिकाना ही नहीं रहता है। उसे लगता है कि अब उसके सपने पूरे हो जाएंगे। इस बीच कास्टिंग डायरेक्टर को प्रोड्यूसर का फ़ोन आ जाता है। वो उसे कहता है कि उसके बेटे के लीड रोल दे दे, कास्टिंग डायरेक्टर को उसकी बात माननी पड़ती है। इस तरह नेपोटिज्म की वजह से शिवा के हाथ आई फिल्म भी निकल जाती है। इस घटना से उसे बहुत धक्का लगता है। इसके बाद वहाँ एक्टिंग का सपना देखना छोड़ने की सोचता है, लेकिन मधु के कहने पर कोशिश जारी रखता है। क्या शिवा का सपना पूरा होगा, जानने के लिए आपको फिल्म देखनी होगी। फिल्म की कहानी ऐसी है जो दिल को छू जाती है। एक शख्स एक शख्स का अपने परिवार की जिम्मेदारियों और सपनों के बीच में पिसते हुए देखकर ऐसा लगता है कि ये किरदार हमारे आसपास ही कहीं है। अक्सर मध्यवर्गीय परिवार के ऐसे ही लोग मिल जाएंगे जो सपने तो बहुत बड़े देखते हैं लेकिन किस्मत साथ नहीं देती है, जो जिम्मेदारियों के बोझ तले मर जाते हैं। शिवा की भूमिका में Rajpal Yadav ने ज़बरदस्त काम किया है। सच कहें तो यहाँ फिल्म उनकी है। किन्नर के रूप में जब वो रेड लाइट किनारे लोगों से पैसे मांगते दिखते हैं तो उनका अंदाज देखकर ये कोई यहाँ नहीं कह सकता कि वो असली किन्नर नहीं है। एक बेहतरीन कलाकार की यही सबसे बड़ी खूबी होती है कि उसको किसी भी रूप में ढाला जा सकता है। बिग बॉस 14 को जीतने के बाद सुर्खियों में आई Rubina Dilaik ने इस फिल्म के जरिए छोटे पर्दे से बड़े पर्दे पर कदम रखा है, लेकिन वहाँ उस तरह का प्रभाव नहीं छोड़ पाई है जो उनके किरदार की मांग है। एक पत्नी जो अपने पति के साथ में परिवार चलाने में मदद करती है, पति की जिद की पोषक है, इतने सशक्त किरदार में भी वह असर नहीं छोड़ पाई। शिवा के दोस्त के किरदार में अभिनेता हितेन तेजवानी को स्क्रीन स्पेस तो कम मिला, लेकिन हर सीन में वह प्रभावी लगे हैं। इस तरह से फिल्म की कास्टिंग को बेहतर कहा जा सकता है, लेकिन डायरेक्शन और स्क्रिप्ट पर बेहतर काम किया जा सकता था। स्क्रिप्ट जितनी ज़्यादा क्रिस्प होती है, फिल्म उतनी ज़्यादा दर्शकों को इंगेज करती है, लेकिन कमज़ोर स्क्रिप्ट और ढीले निर्देशन की वजह से फिल्म उस, उस स्तर पर नहीं पहुंच पाई है जहां इसे होना चाहिए था। पलाश मुछाल निर्देशन में कमज़ोर पड़ने के साथ ही फिल्म के संगीत के साथ भी इंसाफ नहीं कर पाए हैं। फिल्म में जिस तरह की परिस्थितियां दिखाई गई है उनके अनुसार बैकग्राउंड स्कोर नहीं है, जबकि पलाश खुद एक म्यूजिक डायरेक्टर है। ऐसे में उनको फिल्म को संगीत के मामले में उम्दा बनाना चाहिए था। फिल्म के गाने रेखा भारद्वाज, सोनू निगम, अरमान मलिक और पलाश मुछाल ने गाए हैं। कुल मिलाकर ardh औसत से बेहतर फिल्म कही जा सकती है। यदि आप Rajpal Yadav के फैन हैं तो उनकी उम्दा अदाकारी के लिए इस फिल्म को देख सकते हैं। तो दोस्तों, आपकी जो भी हो रहा है कमेंट सेक्शन आपके लिए खुला हुआ है, और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और इसी तरह की खबरों के लिए बने रहिए हमारे चैनल के साथ।